Hello guys, welcome back to another video. आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा मज़े वाली होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में आप दोस्तों के लिए एक बहुत ही ज़्यादा कमाल की बाइक का रिव्यू लेकर आने जा रहा हूँ, जिसका नाम है Honda CG 125 2024 model, बल्कि एस ई वर्जन के अंदर जो मॉडल पाकिस्तान की मार्केट में लॉन्च हुआ है, तो उसका मैं आपको रिव्यू दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप दोस्तों को काफ़ी ज़्यादा मज़े का लगेगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जिन भाई ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया हुआ तो ज़रूर से ज़रूर वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, और जिन भाई ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो वह ज़रूर से ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिएगा। तो यार काफ़ी देर हो गई है Honda CG 125 SE model को आए हुए, तो मैं आपको काफ़ी देर बाद इसका रिव्यू दे रहा हूँ, उसके लिए माजरत, लेकिन आपकी सारी शिकायतें हैं वो सब की सब दूर कर दूंगा, तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा और काफ़ी ज़्यादा चेंजेस की हुई हैं इस मॉडल के अंदर। उम्मीद करता हूँ कि आपको काफ़ी ज़्यादा मज़े का लगेगा रिव्यू।
ये जो बाइक आप दोस्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसके ऊपर पाकिस्तानी सारे दीवाने हैं। इसका नाम है Honda CG 125 2024 model, जो कि पाकिस्तान की मार्केट में लॉन्च हो गया है। और इसके दो कलर पाकिस्तान की मार्केट में लॉन्च हुए हैं। एक जो आप दोस्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ब्लैक कलर, और दूसरा कलर ये वाला है, दूसरा कलर है रेड। और यार इसके ऊपर क्या कमाल के ग्राफिक्स किए हुए हैं, बहुत ही ज़्यादा कमाल के लग रहे हैं दोनों ग्राफिक्स। सबसे पहले बात करते हैं Honda CG 125 2024 model की लेफ़्ट साइड के बारे में कि लेफ़्ट साइड पर हमें किस किस चीज़ के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो पहले आप लोग इसका कलर देख सकते हैं, ब्लैक कलर के अंदर मैं आपको ये रिव्यू दूंगा, और साथ में ब्लैक के ऊपर इन्होंने ब्राउन कलर की पट्टी टाइप इन्होंने किया हुआ है इसके टैंक के ऊपर, जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल की लग रही है और बाइक की लुक को चार चांद लगा रही है। और साथ में इसकी लाइन के नीचे आप लोग देख सकते हैं कि डब्बियों वाली लुक कुछ ऐड की हुई है, जो कि और ज़्यादा ज़बरदस्त लग रही है। और बाकी इसके टापे के बारे में बात कर लेते हैं। पहले टापा इसके साथ वाइट आता था, लेकिन अब इन्होंने टापे का भी कलर चेंज कर दिया है, brown colour, light brown colour के अंदर हमें टापा देखने को मिल जाता है। और मैं आपको इसका जूम करके भी इसके ग्राफिक्स दिखा देता हूँ। तो यार क्या ए वन इसके ऊपर ग्राफिक्स लग रहे हैं, गोल्ड एडिशन जैसा कि नाम से इसका जाहिर है, ब्लैक कलर और गोल्ड एडिशन, क्या एक कमाल के इसके ऊपर कलर लगते हैं। तो आप बात करते हैं जी इसके टैंक के बारे में। टैंक इसका 9.2 लीटर का टैंक देखने को मिल जाता है, और हमें इसके अलावा दो लीटर की रिज़र्व पेट्रोल का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो अब बात करते हैं जी इसकी सीट की हाइट के बारे में कि इसकी सीट की हाइट कितनी है। तो इसकी सीट की हाइट 765 मिलीमीटर है, और साथ में इसकी ग्राउंड क्लियरेंस 133 mm है। और व्हील के बेस के बारे में बात करते हैं, व्हील का बेस इसका ट्वेल्व ट्वेल्व एम एम है। और ड्राई वेट के बारे में बात कर लेते हैं तो ड्राई वेट इसका 108 के जी का हमें इसके अंदर ड्राई वेट देखने को मिल जाता है। तो फ्रंट व्हील के बारे में बात कर लेते हैं कि फ्रंट व्हील हमें कितने साइज़ का देखने को मिल जाता है। तो फ्रंट व्हील इसका two point five zero minus eighteen देखने को मिल जाता है और बैक टायर इसका three point double zero minus seventeen देखने को मिल जाता है। तो अब बात करते हैं जिसके फ्रंट के बारे में। तो फ्रंट पर आप लोग देख सकते हैं कि इसके लोगों के ऊपर इन्होंने ब्राउन कलर की प्रिंटिंग की हुई है, जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल की लग रही है, क्योंकि गोल्ड एडिशन है। तो इसके नाम के हिसाब से इन्होंने इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा कमाल की लुक इसको देने की कोशिश की हुई है। तो आप इसका साइड पोज भी देख लेते हैं। इसके फाइव गियर्स हमें देखने को मिल जाते हैं। तो अभी मैं आपको इसका पिक्चर रिव्यू दे रहा हूँ, तो बाद में इसका वीडियो के अंदर भी आपको रिव्यू दूंगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल का होगा और आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। उसके अंदर प्राइस भी आपको दूंगा। Honda CG 125 2024 model दो कलर्स में पाकिस्तान की मार्केट में लॉन्च हो गया है। तो मैं आपको इसके तमाम पार्ट्स की आपको इसकी जूम इन करके आपको इसकी दिखाऊंगा कि इसके अंदर कौन कौन सी चेंजेस की गई हैं। इसके अंदर टापे की चेंज की गई है, इसके अंदर स्टिकर चेंज किया गया है और इसके अलावा इसके अंदर कोई भी किसी भी किस्म की चेंजेस नहीं की गई। तो आप इसका मीटर देख सकते हैं, मीटर भी इसका काफ़ी ज़्यादा यूनिक है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा मीटर है और बहुत ही ज़्यादा डिसेंट लगता है। और बाकी आप बाइक देख सकते हैं कि बाइक की लुक काफ़ी ज़्यादा कमाल की है और ये इन्होंने चेंजेस की है कि इसके जो इंडिकेटर है इसको वाइट कर दिया है और काफ़ी ज़्यादा कमाल का लग रहा है और काफ़ी ज़्यादा बाइक भी दिखने में अच्छी लग रही है। और ये है जी ब्लैक कलर गोल्ड एडिशन में काफ़ी ज़्यादा कमाल का। अब बात करते हैं जी इसकी प्राइस के बारे में। इसकी प्राइस पाकिस्तान की मार्केट में two lakh eighty two thousand nine hundred rupees देखने को मिल जाएगी।
उम्मीद करता हूँ कि आप दोस्तों को आज का रिव्यू काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा। जिन भाई ने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया हुआ तो वो ज़रूर से ज़रूर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जिन भाई ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो वो दो ज़रूर से ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा। तो नेक्स्ट ईयर काफ़ी ज़्यादा कमाल कमाल का कंटेंट आने वाला है, एक ट्रिप स्टार्ट होने वाली है, तो उसके अंदर भी आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। तो उसके लिए चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।